दोस्तों आपके लिए इस वीडियो में लेके आया हूँ धी फैमिली मैन सीजन टू की अपडेट तो क्या है वो अपडेट वो देखने के लिए वीडियो को पूरा देखिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मद भूलिए तो दोस्तों जैसा कि आप सब लोगों को पता है कि तांडव के कारण अमेजन प्राइम पे जो आफ़त आई है वो अभी रुकने का नाम नहीं ले रही है और वो आफ़त बढ़ती ही जा रही है तो उसी के कारण तफेमिली में का सीजन टू डिले कर दिया गया था और नेकर्स ने ये भी अनाउंस किया था कि अब तफेमिली में का सीजन टू समर 2021 में रिलीज होगा लेकिन अभी दोस्तों खबर ये आई है कि धी फेमिली मन का सीजन टू है वो समर 2021 में रिलीज नहीं होने वाला है वो थोड़ा डिले हो गया है क्यों डिले हुआ है मैं आपको बताता हूँ हलीब है ओटिटी के लिए जो नई गाइडलाइड गवर्मेंट की और से आई है उसके हिसाब से यह फेमिली मन का सीजन टू डिलीज करना है तो उसके लिए अमेजोन प्राइम के मेंबर ने यह वेब सीरीज देख ली है और उसक को वेब सीरीज में से हटाये जाएगा और यह सभी सीन को दुबारा शूटिंग किया जाएगा तो इस सीन को शूट करने के लिए शायद देर हो सकती है क्योंकि अभी अभी रिपोर्ट मिली है कि मनोच सर को कोविड-19 पोजिटिव आ जाए तो जब तक वो ठीक नहीं होज है उसका कोई दूसरा प्रोजेक्ट अंगर चल रहा है तो उसके बीच में उसको टाइम निकालके अमेजोन की जो यह वेब सीरीज है दिक फैमिली में सीजन टू उसको शूट करना पड़ेगा तो इन सारे बखेडे में कब मनोसर अपना टाइम निकालते है और कब शूट ह होता है उसके बाद कब एडिटिंग होती है उसमें काफी लंबा समय जाने वाला है तो अब यह वेब सीरीज समर में नहीं आएगी लेकिन शायद अभी अम लोग हिसाब लगा सकते है कि यह वेब सीरीज आपको जून या जुल्ले में शायद देखने को मिल जाएगी क्यों क्योंकि अप्रेल में अमेजोन ब्रैम की एक वेब सीरीज आ रही है जिसका नाम है चब्विस ग्यारा मुमे डैरी और उसके बाद मैं मैंने में आ रही है अमेजोन ब्रैम की तुफान होई तो अभी हम यह मान के चल सकते हैं कि शायद ती फेमेल इवन का सीजन टू जून म में या फिर कुछ भी वर्क में तो जूलाय में देखने को मिलेगा तो बस यही अपडेट जो मेरे पास आई थी मेरे आपके साथ शेयर की वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दिजिए शेयर कर दिजिए और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइ कर लिजिए कि उस चैनल में में नहीं जगह का व्लोग डालने वाला हुए तो मेरी दोनों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए मिलते हैं अगले वीडियो में तन्यवाद